जरा टॉपिक का नाम समझिए। टॉपिक है tangent plane to the conicoid. पहले तो टेंजेंट प्लेन का मतलब समझ लीजिएगा। हमारी खोपड़ी, हमने अपनी खोपड़ी से ले लिया, आप तुम्हारी खोपड़ी कहेंगे, हमारी खोपड़ी कौन बच्ची थी, अपनी खोपड़ी लो एग्जाम्पल। हमारी खोपड़ी मान लेते हैं कि एक Conicoid है, ठीक है। आपने एक तीर मारा हमारी खोपड़ी पे, नहीं मतलब ऐसा मारा कि लगे ना, और ऐसे छूता और चला गया, एक जगह छू रहा है ये, ये एक टेंजेंट लाइन है। ऐसे बहुत सारे तीर मार दीजिए, ऐसे बहुत, ये इधर से घुसेगा, किधर घुसेगा, इधर घुसेगा। अगर इन सब तीरों को देखिएगा तो एक लगेगा कि एक पूरी जो है तीर की पूरी थाली ऐसे बिछी हुई है खोपड़ी पे, ठीक है। तो ये जो पूरी थाली है ये क्या है, यही टेंजेंट प्लेन है, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर आप ये एक प्लेन लीजिएगा और इसको उठा के किसी भी Conicoid के ऊपर ऐसे रख दीजिएगा। अब चूँकि खोपड़ी चौड़ी काफ़ी एरिया कवर कर रहा है, मान लीजिए एक ही पॉइंट पे ही ऐसे रख दिया आपने, ये Conicoid के ऊपर ऐसे रख दिया उठा करके, ठीक है। तो ये प्लेन टच कर रहा है इसको, इसलिए इसको कहा गया टेंजेंट प्लेन। तो वो टेंजेंट प्लेन होगा, उसकी कंडीशन बतानी है आपको अल्फा बीटा गामा पॉइंट पे, मतलब पॉइंट जो हमने लिया है वो हमने खोपड़ी पे लिया है, यानी ये इस Conicoid पे लिया हुआ है, ठीक है। तो ज़रा देखिए इसको कैसे लगाया जाएगा। पहले लिखेंगे given equation of conicoid, given equation of conicoid, conicoid क्या है, A x square plus B y square plus C Z square is equal to one. पहली बात तो ये हुई जाकर के। दूसरी बात ये अल्फा बीटा गामा है कहाँ पॉइंट, जिस पॉइंट पर आपको टेंजेंट प्लेन निकालना है यह है कहाँ पर है, Conicoid के ऊपर ही है। तो यानी ये इस Conicoid को सेटिस्फाई करेगा। तो आप लिखेंगे as alpha beta gamma lies on the conicoid, on the conicoid one, so इसको सेटिस्फाई कर दो, यानी ये हो जाएगा A alpha square plus B alpha square, क्या लिख रहा हूँ, B beta square plus C gamma square is equal to one. दूसरी बात ये लिख दिया आपने, ठीक है। इसके बाद आपने एक तीर जो हमारी खोपड़ी में मारा था वो एक स्ट्रेट लाइन थी, उसका इक्वेशन निकालते हैं, इक्वेशन ऑफ लाइन। भाई लाइन तो बहुत सारी होंगी ना, एक लाइन ये है, दो है, तीन है, चार है, ऐसे बहुत सारी लाइन्स है ना। नींद आ रही क्या? तो आप लिखेंगे equation of line passing through alpha beta gamma, equation of line through alpha beta gamma. एक पॉइंट से जाने वाली लाइन का इक्वेशन क्या होता है? बोले फिर वही बताओगे, आपने इलेवेंथ में पढ़ा होगा। X minus x one upon L is equal to y minus y one upon m is equal to z minus z one upon n. X minus x one upon a भी आपने पढ़ा है, ए डी आर्स थे। ए इसलिए हम यहाँ नहीं लिखते हैं कि ए बी सी कांस्टेंट के तौर पे आ जाता है, एल एम एन लिखते हैं और L M N D Rs की तरह भी ट्रीट करते हैं।
मतलब अगर आप कहेंगे D Cs are proportional to, तो वो डी आर्स हो जाते हैं, ठीक है। तो इक्वेशन ऑफ लाइन क्या हो जाएगी, x minus alpha upon L is equal to y minus beta upon M is equal to z minus gamma upon N, ये इक्वेशन हो जाएगा। इज इक्वल टू यहाँ पर आर मान लीजिए, ठीक है। एक्चुअली में हो ये रहा है कि ये आपका सेंट्रल Conicoid हमारी खोपड़ी है, आपने एक तीर ऐसे मारा है, ये पॉइंट अल्फा बीटा गामा है और इस लाइन का L M N D R से डिसीज है, डी आर को या डिसीज को, ठीक है। अब देखो ये जो लाइन है ना, ये मान लीजिए ये इसको कहाँ गया, ये सेंट्रल Conicoid, ये, ये लाइन आपने ली है, इसका अपना एल एम एन होगा। अगर लाइन इधर होती तो एल एम एन चेंज हो जाएगा, इधर होती तो एल एम एन चेंज हो जाएगा। तो जितनी भी इसमें लाइंस होंगी, जब आप प्लेन की बात करेंगे तो यानी उनका एल एम एन चेंज हो जाएगा। तो एल एम एन को बाद में हम गायब कर देंगे उठा करके, क्योंकि यही गड़बड़ कर रहा है, ठीक है। अच्छा, हमने इक्वल टू आर मानते हैं, इससे क्या मिलता है, any point on this line मिलता है। तो अगर any point on plane one लिखेंगे, any point on line one, line three कैसे निकाला जाता है, इसको हम आर के इक्वल करते हैं, यहाँ से एक्स निकालते हैं, इधर देखिए इसको आर के इक्वल करते हैं, यहाँ एक्स वाई निकालते हैं, इसको आर के इक्वल करते हैं, यहाँ से जेड निकालते हैं। तो जो आपका एक्स वाई जेड है ना, वही आपके पॉइंट होते हैं। तो पॉइंट क्या हो जाता है, L R plus alpha R ऐसे बनाइएगा, plus M R plus beta और एन आर प्लस गामा, ये पॉइंट हो गया। और ये पॉइंट लाई कहाँ करा दीजिएगा, Conicoid पर। This point lies on the conicoid. अब आप कहेंगे ये कैसे हो सकता है, सा-, सावधान, ये अल्फा बीटा गामा पॉइंट है, आप एनी पॉइंट ले रहे हैं आर डिस्टेंस पर, तो ये पॉइंट बाहर नहीं लाई करेगा। हमने कहा ये भी तो हो सकता है ना कि ये Conicoid टेंजेंट है, अभी हमने बोला नहीं ये टेंजेंट है, हमने ऐसा नहीं बोला ना। तो हम मतलब ये, ये जो लाइन आपने ली है तो लाइन ऐसे भी तो हो सकती थी, नहीं हो सकती थी। और ये आपने पॉइंट अल्फा बीटा गामा लिया है और आर डिस्टेंस पे ये पॉइंट भी तो हो सकता था, बाद में वो टेंजेंट होगी उसकी कंडीशन बाद की बात है। भाई आपने ये तो नहीं माना ना कि ये लाइन टेंजेंट है, ऐसा लिखा आपने कहीं, आपने लाइन निकाला और लाइन अल्फा बीटा गामा से होकर पास हो रही है। अल्फा बीटा गामा क्या, जो अल्फा बीटा गामा इस Conicoid पे था, मतलब आपने जो तीर मारा है अल्फा बीटा गामा से घुस के घुसता हुआ निकल गया है इस पार भी, तो यहाँ भी टच कर रहा है, इधर भी टच कर रहा है। नींद आ रही है आपको, पानी दे मुंह धोने के लिए। तो आप ये कहेंगे this point lie on the conicoid too, language लिख दीजिएगा, this point lies, this point lies on the conicoid too. भाई आपने अभी इस लाइन को ये नहीं माना है ये टेंजेंट है, उसी तो कंडीशन हमको निकालनी है, तभी तो Tangent Plane मिलेगा। अच्छा तो जरा आप लाई कराओ, तो देखिए ए एक्स के क्या लिखोगे, एल आर प्लस अल्फा का whole square plus B M R plus M R plus beta का whole square plus C N R plus gamma का whole square is equal to one. ऊपर रब करें, सबसे ऊपर इसको भी रब कर दें, जरूरत अब नहीं। अब थोड़ा डायरेक्ट करेंगे हम, देखो ध्यान से। तब इसको खोलोगे तो एल स्क्वायर आर स्क्वायर आएगा, इसको खोलोगे तो एम स्क्वायर आर स्क्वायर आएगा, इसको खोलोगे तो एन स्क्वायर आर स्क्वायर आएगा, और ब्रैकेट खोलोगे और यहाँ से आर स्क्वायर कॉमन ले लोगे तो क्या बचेगा यहाँ से, A L square plus B M square plus C N square. पहली बात, ठीक है। दूसरी बात देखिएगा, यहाँ से ए अल्फा स्क्वायर आएगा, यहाँ से बीटा स्क्वायर आएगा ना, तो बी बीटा स्क्वायर आएगा, तो plus A alpha square plus B beta square plus C gamma square plus इसमें टू ए बी आएगा, टू एल आर अल्फा। तो हम अगर यहाँ से आर कॉमन ले लें तो ये आएगा, यहाँ पर टू भी कॉमन ले सकते हैं, टू आर कॉमन ले लेंगे तो देखिए इसको खोलेंगे तो ये आएगा L square R square plus alpha square plus two L alpha R. तो आपने टू कॉमन लिया है और आर कॉमन लिया है। यहाँ पर आएगा two beta two M beta R, यहाँ आएगा टू एन गामा आर, और ए बी सी अंदर जाएगा। तो जब टू आर कॉमन ले लोगे तो यहाँ से क्या बचेगा, A L alpha, A L alpha plus B M beta plus C N gamma is equal to one. थोड़ा सा लिखने का तरीका अलग करिए। अच्छा एक मिनट, ये वैल्यू दिख रही है आपको, ये क्या है, A alpha square plus B beta square plus C gamma square is equal to one है। तो यूजिंग इक्वेशन यहाँ बाद में लिखेंगे, यहाँ वन लिख दो फिलहाल। तो आर स्क्वायर आएगा A L square plus B M square plus C N square plus one plus two R A L alpha plus B M beta plus C N gamma is equal to one. यहाँ लिख देंगे यूजिंग इक्वेशन टू, हमने यहाँ इक्वेशन टू का यूज़ किया है। ये वन से वन कट गया तो ये आ जाएगा आपका R square A L square plus B M square plus C N square plus two R A L alpha plus B M beta plus C N gamma C N gamma is equal to zero.
पहुंची यहां तक। अब देखो यहां पर here r is quad, here r is quadratic, r is quadratic, so there will be two values of r। सही कर रहा हूं मैं भाई, आर क्वाड्रेटिक है तो यानी आर की दो वैल्यू होंगी। अब जरा समझिएगा, अब आप कह रहे हो कि ये टेंजेंट, ये जो आपने लाइन लिखी है ये एक्चुअली टेंजेंट है इसकी, और जिस पॉइंट से आप लाइन पास करा रहे हो वो इस Conicoid पे आप मान चुके हैं, तो इसका मतलब जो एनी पॉइंट आप ले रहे हो Conicoid पे आर का मान जीरो नहीं होना चाहिए। वैसे तो नियम यह है कि ये टेंजेंट है तो आर की दोनों वैल्यू सेम होंगी, तो उसमें हमने पढ़ा था डिस्क्रिमिनेंट जीरो होता है, लेकिन नहीं भाई, हमने यहाँ पर आर डिस्टेंस पे पॉइंट माना था। आर डिस्टेंस पे पॉइंट मानोगे तो कोई और पॉइंट होगा ना, उस पॉइंट को आप सेटिस्फाई करा रहे हो कोनी-, Conicoid से, तो इसका मतलब ये पॉइंट जब इसी पे है तो आर का मान जीरो होना चाहिए। तो as line, line is tangent to the conicoid, to the conicoid, so both the value of r will be zero, both the values of r will be zero. दोनों आर की वैल्यू कितनी होंगी, जीरो। अब एक दिक्कत यहां पर आ रही है, इस लाइन को भी हमको एक्चुअली में लिखना पड़ेगा, अभी हमको जरूरत पड़ेगी नहीं इसलिए इस-, इसको लिखना पड़ेगा। इसको रब कर दें, इसको रब कर दे रहे हैं, इस लाइन को ऊपर लिखे दे रहे हैं, हमें इसकी जरूरत पड़ेगी। X minus alpha upon L upon L is equal to Y minus beta upon M is equal to Z minus gamma upon N is equal to R हमने माना है फिलहाल, इसको क्वेश्चन नंबर थ्री है, लिखे दे रहे हैं। अब जरा समझने की कोशिश करिए, आपको इलेवेंथ या टेंथ लेवल में एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन पढ़ाया जाता है, ठीक है, लेकिन वहाँ एक बहुत गहराई से बात नहीं बताई जाती, हम भी नहीं बताते, किसी को जरूरत नहीं पड़ती है कि अगर कोई क्वाड्रेटिक इक्वेशन इस प्रकार से है a x square plus b x plus c बराबर जीरो, तो यहाँ पर एक्स में क्वाड्रेटिक है तो एक्स की कितनी वैल्यू निकलेंगी, दो वैल्यू निकलेंगी। उसको निकालने का फार्मूला था धराचार formula, minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a, ठीक है। अब एक्स की वैल्यू कैसी होंगी, क्या नेचर होगा, वो ये डिसाइड करता था, इसको डिस्क्रिमिनेंट कहते थे, ठीक है। अगर हम ये कह दें कि ये इक्वेशन नहीं है, एक आइडेंटिटी है, आइडेंटिटी मतलब एक्स का मान जीरो ही आने वाला है, तो एक्स का मान जीरो ही आने वाला है तो ये बी सी का करेंगे, तो एक्स जीरो ही आने वाला है, तो ए कहेगा जब तुम वहीं जीरो हो तो हम हम क्या करी बताओ, हम का काहे बुलाए रहो, तो खुद ही जीरो है। तो इसमें कंडीशन ये होती है अगर ये आइडेंटिटी होगी तो ए बी सी अलग अलग जीरो के बराबर होंगे, नहीं समझे? तो चूंकि आप यहाँ कह रहे हो कि आर जीरो ही आने वाला है, इसका मतलब यहाँ से अगर हम आर कॉमन ले लें तो आर कर लेंगे तो यहाँ तो आर बचा बचा रहेगा ना, तो यहाँ तो आर रहेगा नहीं, तो इसका मतलब ये हुआ कि A L alpha plus B M beta plus C N gamma is equal to zero होगा। ठीक, ये कंडीशंस आएगी। अब जरा समझने की कोशिश करिए, क्वेश्चन नंबर फोर डाल दो। ये तो एक लाइन है, एक तीर आपने यहां से मारा है और आप मार मार के तीर मार मार के हमारी खोपड़ी के चारों ओर तीर तीर कर दिया है, हमारी पूरी खोपड़ी में जो है तीर का एक जाल बन गया है और जाल हो गया प्लेन, ठीक है, और सभी का एलिमेंट अलग अलग है। तो अगर आप इसका इस इक्वेशन थ्री और फोर से एलिमेंट को गायब कर दें, ठीक है, तो लोकस ऑफ सच लाइन निकल आएगी। जो एक लाइन आपने मारी है इस प्रकार से तीर, ऐसी लोकस मतलब कितनी भी लाइन हो सकती है अलग अलग पाथ से, तो लोकस ऑफ लाइन निकाल दो, तो लिखेंगे the locus of line, the locus of the line, locus of the line कैसे ऑब्टेन होगी, is obtained by eliminating, by eliminating, समझ करिएगा ठीक है, eliminating L M N by equation three and four. कैसे करेंगे जरा देखिए ध्यान से। यहां से L का मान क्या x minus alpha upon R नहीं आएगा? अगर इसको r के इक्वल कर दोगे तो m का मान y minus beta upon R नहीं आएगा, यहां से z minus gamma upon R नहीं आएगा, तो यहां रख दो उठा करके तो आएगा a alpha, यहां पर आएगा x minus alpha upon R plus b beta, m का मान आएगा y minus beta upon R plus c gamma z minus gamma upon R is equal to zero. R को उधर ले जाओ तो आएगा a alpha x minus alpha plus b beta y minus beta plus c gamma z minus gamma is equal to zero. अब जरा ब्रैकेट खोलो, a alpha x minus a alpha square plus b beta y minus b beta square plus c gamma z minus c gamma square बराबर zero. A alpha square plus b beta square plus c gamma square को उधर ले जाओ तो आएगा a alpha x plus b beta y plus c gamma z is equal to a alpha square plus b beta square plus c gamma square. जरा इक्वेशन टू देखो, इसकी वैल्यू क्या आ रही थी, वन आ रही थी, तो equal to one. This is the tangent plane, this is required tangent plane at alpha beta gamma. Writing थोड़ा गंदी समझ जाना, हम इसलिए बोल दिए थे, थोड़ा अच्छा लिख देते हैं, यहाँ ऊपर लिख देते हैं, झुकना पड़ेगा। यहाँ लिखा हुआ है this is required tangent plane, tangent plane at alpha beta gamma. ठीक है, अब आप कहेंगे ये बताइए अगर Tangent Plane निकालना हो या कंडीशन, ये कंडीशन भी आ गई तरीके से, या कंडीशन निकालनी हो तो इतना बड़ा प्रोसीजर अप्लाई करेंगे? हाँ करना पड़ेगा, लेकिन एक शॉर्टकट भी हम आपको बता देते हैं याद रखने के लिए। मतलब आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में आ गया क्वेश्चन, तो कितना कैसे लगाओगे, याद करिए आपको, फिर, फिर बोले याद करिए <laughs> अरे यार हर बात में याद करिए बता देते हो, हैं? हमारे रोए खड़े ही जैसे आपने याद करिए बताया। आपको टेंजेंट निकालने का एक तरीका कैलकुलस का बताया गया था, जहां पर आप किसी भी कर्व की नोट कर लिया कि टेंजेंट निकालते थे किसी पॉइंट पर, तो पहले आप उस पॉइंट पर d y by d x निकालते थे, फिर y minus y one is equal to d y by d x, x minus x one निकालते थे, ये टेंजेंट इक्वेशन निकल आती थी, याद है? इधर नींद भी आ जाएगी तुमको। हमने एक कोऑर्डिनेट मेथड बताया था कि जहां पर x स्क्वायर है, अगर आप में x one y one z one पर टेंजेंट निकालना चाहते हैं तो जहां x स्क्वायर है वहां लिख दीजिए एक्स एक्स वन, जहां y स्क्वायर है वहां लिख दीजिए वाई वाई वन, जहां z स्क्वायर है वहां लिख दीजिए जेड जेड वन, ये z है। जहां पर टू एक्स है वहां लिख दीजिए एक्स प्लस एक्स वन, जहां टू वाई है वहां पर वाई प्लस वाई वन, जहां टू जेड है वहां जेड प्लस जेड वन, जहां टू एक्स वाई है वहां x y one plus x one y लिख दीजिएगा, जहां टू एक्स जेड है वहां x z one plus x one z लिख दीजिएगा, जहां टू वाई जेड है वहां y z one plus z one plus z y one. ठीक है, ये लिखने का तरीका आपको याद हुआ, एक दिन बताया गया था। अब आप जरा इक्वेशन पे आइए। आपका सेंट्रल Conicoid है a x square plus b y square plus c z square is equal to one. जब आप टू डी में टेंजेंट निकालेंगे तो टेंजेंट लाइन होगी, और जब 3D में निकालेंगे तो Tangent Plane हो जाएगा। तो अगर आपको और, और पॉइंट आपको क्या दिया गया है, पॉइंट दिया गया है अल्फा बीटा गामा, यानी जिसको आपने x one y one z one निकाला है वो क्या है, अल्फा बीटा गामा। तो अगर मैं इक्वेशन ऑफ Tangent Plane निकालूं, Tangent Plane निकालूं तो एक्स स्क्वायर को क्या लिखेंगे, x x one, y square को वाई वाई वन, जेड स्क्वायर को जेड जेड वन, तो आएगा a x x one plus b y y one plus c z z one is equal to one, और ये पॉइंट रख दो तो a alpha x plus b beta y plus c gamma z is equal to one. अभी तक देखिए प्रूफ यही तो किया है आपने, बोले अरे यार अजीब आदमी हो, यही बता देते आप, तो काहे के लिए ड्रामा किए थे? ड्रामा इसलिए किए थे, रिजल्ट तो वही तरीका है, वो तो हम डायरेक्ट लिखने का तरीका याद कर लेते हैं। अब मल्टीपल चॉइस होगा तो हम फट से ये कोई भी, अब ऐसा नहीं कि ऐसे ही Conicoid, चाहे हाइपरबोला चाहे जो हो, ये याद रखिए, आपको ये रखने हैं। ये रख दोगे अपने आप जो निकलेगा, 2D में अगर निकल रहा है तो टेंजेंट लाइन है, अगर 3D में निकल रहा है तो Tangent Plane है, ठीक। तो ये आपका हो गया general equation of tangent plane to any conicoid.